आज इस ऐतिहासिक संविधान सदन में आप सब इस माटी में पैदा हुए जन जन के नायक, लौह पुरुष, आधुनिक अखंड भारत के निर्माता सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती के इस शुभ अवसर पर पधारे हैं। मैं आप सबका इस संविधान सदन में हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आप जिस स्थान पर बैठे हैं वह स्थान हमारी आज़ादी का गवाह रहा है। जिस स्थान पर आप बैठे हैं वहां पर संविधान सभा ने एक लंबी बहस, लंबी चर्चा, लोकतांत्रिक मूल्यों के आधार पर संविधान का निर्माण कराया। ये वह जगह है जहां सरदार वल्लभ भाई पटेल ने बैठकर संविधान बनाने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस केंद्रीय कक्ष के इस संविधान सदन में आज आप बैठकर सब गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं, जिस जगह पर हमारे देश की स्वतंत्रता की आज़ादी के लड़ने वाले नायक और आज़ादी के बाद नए भारत के निर्माण में जिन्होंने भूमिका निभाई, उस जगह आप बैठकर आज सरदार वल्लभ भाई पटेल को याद कर रहे हैं। मुझे खुशी है कि आपने सरदार वल्लभ भाई पटेल के बारे में जो विचार रखे, जो मनन चिंतन उनके ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के आधार पर आपने जो अपने मतों का व्यक्त किया, मुझे ऐसा लगता है कि मेरी ये युवा पीढ़ी सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रेरणा से, उनकी जीवन गाथा से, उनके जीवन दर्शन से आज भी प्रेरणा लेकर देश और राष्ट्र को गौरव पर पहुंचाने के लिए कृत संकल्प है। इसके लिए मैं नौजवानों को बधाई देता हूं, शुभकामनाएं देता हूं।
सरदार वल्लभ भाई का पटेल का व्यक्तित्व, उनकी दृढ़ता, उनकी संकल्प शक्ति, उनकी विजन एक ऐसा था जिन्होंने आजादी के बाद एक ऐसे भारत का निर्माण कराया जो विविधताओं से भरा हुआ है, जहां अलग-अलग भाषा, अलग-अलग संस्कृति, लेकिन वह कृत संकल्प थे, दृढ़ संकल्प थे कि हमें अखंड भारत बनाना है, मजबूत भारत बनाना है। तो इस देश की छोटी-छोटी रिसायतें, छोटे-छोटे राजाओं के राज, कई बड़े निजाम, नवाबों के राज, उन सबको एक साथ मिलाकर हमें सबका भारत बनाना है, जिसमें सब धर्म, सब विचार, सब जाति के लोग रहें। और इसीलिए उन्होंने भारत के अंदर विलय करने के लिए जिस दृढ़ता के साथ, जहां दृढ़ता की आवश्यकता है वहां दृढ़ता की, जहां विनम्रता की आवश्यकता विनम्रता की का उपयोग किया, और जहां निर्णय, कठोर निर्णय लेने की आवश्यकता पड़ी वहां कठोर निर्णय भी लिए। और इसीलिए इतने बड़े देश को एक साथ विलय करना, जहां छोटी-छोटे राजाओं के राज हो, नवाबों के राज हो, उनको विलय करना कितना कठिन होगा। लेकिन उनके विचार, उनकी दृढ़ता, उनका नैतिक साहस इतना था जिसके कारण सब लोगों ने स्वेच्छा से विलय करने की सहमति दी, और जिन्होंने स्वेच्छा से विलय करने की सहमति नहीं दी उनको नैतिक आधार पर निर्णय कर कर और उनको समर्पण करने के लिए बाध्य किया। और इसीलिए एक स्पष्ट सोच, स्पष्ट विजन से हम कैसे देश को बदल सकते हैं, हम किस तरीके से आत्मविश्वास से, दृढ़ता के साथ किसको किस तरीके से अपने जीवन में भी और देश के जीवन में बदलाव ला सकते हैं। जब हम महापुरुषों की जीवनी को पढ़ते हैं, उनके जीवन दर्शन को समझते हैं, तो हमें भी प्रेरणा मिलती है कि कितना कठिन परिश्रम और कितना कठिन दौर होगा। जब आजादी की लड़ाई लड़ी उन्होंने, तो आजादी की लड़ाई में चाहे किसानों का आंदोलन हो, चाहे सत्याग्रह हो, और उस समय भी उन्होंने एक दृढ़ता के साथ आंदोलन किया, महात्मा गांधी के विचारों से प्रभावित हुए और देश में अलख जगाने का काम किया। लेकिन आजादी के बाद जब देश आजाद हुआ तो कई सारी हमारे सामने चुनौतियां थी।
कई सारे हमारे सामने संकट थे, लेकिन किस तरीके से चुनौतियों संकट के बाद भी इस भारत को बनाने में उनकी भूमिका हम सबके जीवन को नई प्रेरणा देती है। और इसीलिए हमेशा जीवन के अंदर अत्याचार के खिलाफ आवाज उठाने का साहस होना चाहिए, हर कठिनाइयां चुनौतियों से लड़ने का आत्मविश्वास होना चाहिए। हमारे जीवन के अंदर जो संकल्प, जो सपने देखे हैं, उन संकल्पों को पूरा करने के लिए नैतिक साहस होना चाहिए, तो निश्चित रूप से एक दिन हम उसकी सफलता प्राप्त करते ही करते हैं। आपके व्यक्तिगत जीवन में भी आप देखते होंगे, जो सपने आप देखते हैं उन सपनों को पूरा करने के लिए आपके पास अगर साहस है, दृढ़ इच्छा शक्ति है, आत्मविश्वास है, तो आप बड़े से बड़े, कठिन से कठिन काम को भी सरलता से, सहज रूप से पूरा कर लेते हैं। यह हमारे व्यक्तिगत जीवन के अंदर हमेशा महापुरुषों से हमें प्रेरणा मिलती है। इसलिए भारत के अंदर महापुरुषों की जयंती मनाने का हमारा उद्देश्य यही है कि ये माटी, ये धरती जिसने बहुत सारे महापुरुष पैदा किए, जिस धरती पर कई आध्यात्मिक धर्म के लोग जिन्होंने देश और दुनिया में बदलाव का रास्ता अपनाया, इस धरती पर वो लोग हुए जो आज भी उनके संदेश, उनके विचार दुनिया को दिशा देते हैं। इसलिए हम सब इस धरती को नमन करते हैं। हम सबका सौभाग्य है कि हम भारत की धरती पर पैदा हुए हैं। इसलिए इस विशालता विविधता वाले देश के अंदर हमने लोकतंत्र को सशक्त किया, मजबूत किया। जब देश आजाद हुआ था तो लोगों ने कहा था इतना बड़ा देश, इतनी सारी विविधताएं, इतने इतनी धर्म को मानने वाले लोग, कैसे भारत में लोकतंत्र चलेगा। लेकिन लोकतंत्र हमारे जीवन का हिस्सा रहा है। लोकतंत्र मदर ऑफ डेमोक्रेसी भारत की पहचान रही है, संस्कृति रही है, विचार में रही है। आप जब मदर ऑफ डेमोक्रेसी को देखेंगे, कितने साल पहले हमारे वेदों के अंदर, हमारे लेखों के अंदर, हमारे शिलालेखों के अंदर कितने ऐसे विचार लिखे हैं। जब हम गांव के अंदर, उस शहर के अंदर सभा समिति के आधार पर निर्णय करते थे। इसलिए लोकतंत्र हमारे आचार विचार में रहा और दुनिया के अंदर ये सब दुनिया देख रही थी कि इतने बड़े देश के अंदर लोकतंत्र सहज रूप से चल पाएगा नहीं चल पाएगा, लेकिन आज हमें गर्व है कि लोकतंत्र हमारी ताकत है, सामर्थ्य है और इस लोकतंत्र के माध्यम से इसी केंद्रीय कक्ष में हमने संविधान सभा, संविधान सभा के माध्यम से संविधान का निर्माण किया। इसी केंद्रीय कक्ष में बैठकर हमने देश के आर्थिक सामाजिक परिवर्तन करने के लिए बड़े-बड़े निर्णय लिए। आज 75 साल बाद हम दुनिया के अंदर कह सकते हैं भारत हर क्षेत्र के अंदर आगे है। भारत के नौजवानों की सामर्थ्य, उनकी सोच, उनका चिंतन, उनका इनोवेशन, उनकी समृद्ध ताकत है कि आज दुनिया के अंदर भारत नेतृत्व कर रही है, तो आप जैसे नौजवानों के कारण कर रही है। इसलिए नौजवान साथियों, ये पिचत-, 25 साल हमारे जीवन में महत्वपूर्ण है। आपकी उम्र 18 साल है, 20 साल है, 17 साल है। 25 साल इस भारत के नवनिर्माण के हैं और हमें सरदार वल्लभ भाई पटेल के विचारों पर लेकर चलना है। हमें ऐसे दूरदर्शी नेतृत्व जिन्होंने भारत को एक नया विजन दिया, जिन्होंने भारत के सामर्थ्य, शक्ति, ताकत को बढ़ाया, ऐसे विजन और दूरदर्शी नेतृत्व वाले प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी आज देश में नेतृत्व कर रहे हैं। ये हम सब के लिए गौरव का विषय है। इसलिए मैं आपसे आग्रह करना चाहता हूं, आज हम यहां से नई प्रेरणा लेकर जाएं, नई ऊर्जा लेकर जाएं, नए आत्मविश्वास लेकर जाएं। हमारे स्वतंत्रता सेनानियों और जिन्होंने देश के बाद नवनिर्माण किया, उनके विचारों से ओतप्रोत कर जाएं। देश हमारे लिए सबसे पहले है और इस देश को आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी मेरी है। मेरे कार्यों से, मेरे व्यवहार से, मेरे नए विचन से, सोच से, मेरे हर काम से देश आगे बढ़ेगा। अगर देश का हर व्यक्ति सोचे कि मुझे देश को आगे बढ़ाना है, जिस क्षेत्र में भी काम कर रहा हूं, जहां भी मैं पढ़ रहा हूं, तो मैं अच्छी पढ़ाई करूं। अगर मुझे दुनिया के अंदर सबसे बड़ा आदमी बनना है तो इस संकल्प के काम करूं। ये जब सब देशवासी एक साथ सामूहिकता के साथ छोड़ेंगे तो देश आगे बढ़ेगा। और यही हमारा संकल्प है कि हम सब लोग चाहे स्कूल में पढ़ते हैं, कॉलेज में पढ़ते हैं, लेकिन हम दुनिया में सबसे आगे हैं और मेरे से बड़ा आत्मविश्वास और दुनिया में बदलाव लाने की सामर्थ्य और शक्ति मेरे में है, यही संकल्प लेकर जाना है। और मुझे आशा है ये संकल्प आपके जीवन में नई देश, नई दिशा देगा, नई प्रेरणा देगा। मैं आपको पुनः सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर बहुत बहुत हम नमन करते हैं। उनके जीवन आदर्शों की किताबें यहाँ पढ़ी है, अपने जीवन में उन किताबों को पढ़ें और जितनी उनकी किताब और जीवन दर्शन को समझेंगे, आपको उतनी संघर्ष करने की ताकत, ऊर्जा आपके अंदर होगी और उस ऊर्जा ताकत से, उस सामर्थ्य से आप नए भारत का निर्माण कर पाएंगे। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं सभी नौजवान साथियों से कहना चाहता हूं कि हम RashtriyaEktaDiwas की शपथ लेंगे। सब खड़े हो जाएं, अपना हाथ, मैं बोलूंगा आप दोहराना। मैं सत्यनिष्ठा से शपथ लेता हूं कि मैं राष्ट्र की एकता और अखंडता और सुरक्षा बनाए रखने के लिए स्वयं को समर्पित करूंगा और अपने देशवासियों के बीच ये संदेश फैलाने का भरसक प्रयास करूंगा। मैं शपथ लेता हूं कि अपने देश की एकता की भावना से ले रहा हूं, जिसे सरदार वल्लभ भाई पटेल की दूरदर्शिता एवं कार्य द्वारा संभव बनाया जा सका है। मैं अपने देश की आंतरिक सुरक्षा
आंतरिक सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए।
अपना योगदान करने का भी सत्यनिष्ठा से संकल्प लेता हूं। जय हिंद। भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की।